अपनी सुंदरता को और निखारने के लिए आज ही हमारा चैनल ब्यूटी एक्सपर्ट सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।
आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी ओपन पोर्स के बारे में, जिसे कहते हैं रोम छिद्र। हमारी स्किन पर रोम छिद्र होते तो छोटे छोटे हैं, लेकिन ऑयली स्किन पर ये बड़े और खुले दिखाई देते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि इसको कैसे रिमूव करना है। इसके लिए हम एक स्क्रब तैयार करेंगे, लेकिन स्क्रब को यूज़ करने से पहले हमें फेस को देनी होगी स्टीम। स्टीम के लिए या तो आप स्टीमर यूज़ कर सकते हैं या पानी को एक बाउल के अंदर गर्म करके एक टावल की हेल्प से आप स्टीम 10 मिनट तक करें और स्टीम करने के बाद ही हमारे इस स्क्रब को यूज़ करें। स्क्रब बनाने के लिए हमें चाहिए लेमन। लेमन जिसमें विटामिन सी, बी, फास्फोरस और कार्बोहाइड्रेट्स होता है, जिसके कारण हमारी स्किन कोमल बनती है। दूसरा हमें चाहिए शुगर। स्किन को पल्यूट और ड्राइनेस से बचाने के लिए हम शुगर का यूज़ करते हैं, इससे हमारी त्वचा मुलायम बनती है। और हमें चाहिए पानी। इसको बनाने के लिए एक बाउल के अंदर सबसे पहले हम डालेंगे दो चम्मच शुगर के। पिसी चीनी आप इसमें डालिए। अगर आप पिसी चीनी नहीं डालना चाहते तो आप दूसरी चीनी डालकर घोल को 10 मिनट के लिए रख दें। और फिर इसके अंदर एक चम्मच हम डालेंगे पानी का। फिर उसके अंदर कुछ बूंदे डालेंगे नींबू के रस की। आधे नींबू को काट कर आप उसे निचोड़ लीजिए और अच्छे से इस मटेरियल को मिक्स कर लीजिए। ये देखिए हमारा मटेरियल बनकर रेडी हो गया है। अब हम इसे अप्लाई करेंगे। आपको इसे स्किन पर अप्लाई करना है। मैं आपको इस वीडियो में हाथ पर अप्लाई करके दिखाऊंगी। इसी तरह से आपको जहां पर भी आपके ओपन पोर्स हैं उस मट, उस जगह पर आपको इस स्क्रब का यूज़ करना है। पाँच मिनट तक इस स्क्रब की हल्के हाथों से मसाज करें इस तरह से, और फिर इसे 10 मिनट के लिए सुखाने के लिए रख दें। जब तक ये सूखे ना तब तक हाथ को धोना नहीं। इसके बाद आप हाथ को ठंडे पानी से धो लीजिए। ये देखिए हमने यहाँ पर हाथ को ठंडे पानी से धो लिया है। इसी तरह से आपको स्किन पर करना है, अपने फेस पर करना है। उसके बाद हम पाँच मिनट तक आइस क्यूब की मसाज करेंगे। इसी तरह से यहाँ पर भी आप को रोम छिद्र हैं, ओपन पोर्स हैं, वहाँ पर आप आइस क्यूब की हल्के हाथों से मसाज करेंगे पाँच मिनट तक और फिर इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। इससे आपके ओपन पोर्स रिमूव हो जाएंगे। ओपन पोर्स को रिमूव करने के लिए ये एक बहुत ही अच्छा स्क्रब है। आप इसे ज़रूर अप्लाई करें। हफ्ते में तीन बार आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। आपको दो तीन बार करने से ही इसके रिज़ल्ट नज़र आने लगेंगे। तो अगर आपको मेरा ये मेथड अच्छा लगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें और अगर आपका कोई सुजेशन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और अगर आपको हमारी ये वीडियो और हमारा मेथड अच्छा लगा तो इसको लाइक ज़रूर करें और इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.